So hello guys, welcome back to KS Educational. देखो इलेवेंथ ऑफ जनवरी का आपने एग्जाम दिया होगा और SBI clerk के इस एग्जाम में आपको पता है कि क्या इंपॉर्टेंस है इस एग्जाम का। साल में एक बार ये एग्जाम आता है और इस एग्जाम को अगर क्लियर कर लिया आपने तो फिर बस आपके सामने मेंस का हर्डल है और मेंस क्लियर करते ही आपका सिलेक्शन डन हो जाता है। तो आज इलेवेंथ ऑफ जनवरी को जो आपका शिफ्ट हुआ, इस शिफ्ट पे हम लोग पूरा डिटेल्ड एनालिसिस करेंगे कि हर एक शिफ्ट में आपका क्या क्वेश्चन किस लेवल का पूछा गया, क्या आपका सेफ अटेम्प्ट होना चाहिए और बाय the way आपका कौन सा शिफ्ट था, आपने कितना अटेम्प्ट लिया इस शिफ्ट में, ये भी आप मुझे कमेंट करके जरूर बताओगे। और आज मैं इस वीडियो में इंग्लिश, क्वांट और रीजनिंग इन तीनों टॉपिक पे देखूँगा कि किस शिफ्ट में क्या-क्या टाइप का क्वेश्चन पूछा गया और आपके शिफ्ट में क्या ऐसा क्वेश्चन आया था, राइट। तो सबसे पहले one of my favourite topic that is reasoning. तो रीजनिंग पे बात करेंगे माय डियर फ्रेंड्स। देखो मैं पहले ही बता दे रहा हूं कि आज के शिफ्ट में हर एक टॉपिक इजी टू मॉडरेट में था, राइट, इजी टू मॉडरेट में ही था, किसी को भी आप टफ नहीं बोल सकते हो। And, uh, when we are going to talk about the reasoning portion, देखो रीजनिंग पोर्शन में ना माय डियर फ्रेंड्स पजल का बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंस होता है। और मैं आपको पहले भी बता चुका हूं कि जब आप पजल अगर सॉल्व कर दिए तो नो डाउट कि आपका स्कोर जो रीजनिंग का है वो बहुत अच्छा आ जाएगा। लाइक देखो पहला चीज कि पजल कितने टाइप का पूछा गया। आज आपने देखा होगा शिफ्ट में कि सर्कल जो अरेंजमेंट होता है, मतलब seating arrangement, circular based seating arrangement आपका पूछा ही गया। और इसके अलावा जो दूसरा पजल, मैं इसको ए ऑप्शन देता हूं, दूसरा ऑप्शन जो है कि इसमें क्या होता है कि एक्चुअली सीटिंग अरेंजमेंट आपका पूछा जाता है कि इनर और आउटर फेस क्या हुआ रहता है। देखो इतना भी आसान नहीं है कि आप उसको इजीली क्रैक कर लो। कोई भी पजल का अटेम्प्ट लेते हो तो आपको स्टार्टिंग से ही दो फिगर बना के चलना है। और सीटिंग अरेंजमेंट में जब इन और आउट दोनों दे दिया जाता है तो दो से तीन आपको फिगर बनाते हुए अगर आप उसको सॉल्व करते हो तो बहुत इजीली होगा। देखो फ्लैट एंड फ्लोर बेस्ड आप पजल आपका पूछा जाता है, flat and floor based puzzle, ठीक है। ये जब एग्जाम में पूछा गया और जितना भी आप पजल देख रहे हो ये आपका पांच पांच नंबर का पूछा जाता है। तीसरे में देखो पजल और क्या पूछा गया, मंथ बेस्ड पजल पूछा गया, मंथ बेस्ड पजल पूछा गया है।
राइट। डी मैं ऑप्शन लेता हूं कि किसी किसी टॉपिक में, किसी किसी में आपने देखा होगा कि जो मंथ बेस्ड पजल होता है इसमें आपको तीन तीन वेरिएंट दिया जाता है, मतलब तीन तीन वेरिएबल दे दिया जाता है। मंथ भी रहेगा, कुछ और उसमें बॉक्स भी ऐड कर दिया जाएगा, कुछ कलर भी उसमें एडिशन रहेगा। तो इस तरीके से उसको थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड किया जाता है। ये तो मैंने पजल बोला, अब देखो अगर मैंने तीन पजल का यहाँ बात किया मतलब ऑलमोस्ट आपका पंद्रह नंबर का टोटल पजल ही पूछा जा रहा है, ठीक है। इसी में और जो रीजनिंग का टॉपिक मैं मिसलेनियस अगर देखूं तो इसमें आपका ब्लड रिलेशन का क्वेश्चन पूछा जाता है और आपको पता है ब्लड रिलेशन का क्वेश्चन देखते ही क्लिक हो जाना चाहिए, because ये ऐसा टॉपिक होता है ना जो आपका बनेगा तो बिल्कुल सही बनेगा और नहीं तो नहीं बनेगा। इसीलिए अगर मान लो तीन चार नंबर का ये क्वेश्चन है तो ये इजीली आपका अटेम्प्ट होना चाहिए और सॉल्व भी होना चाहिए। इनइक्वालिटी सोचो कि चार नंबर का दिया जाता है और इसमें आपको क्या ही टाइम लगेगा। इनइक्वालिटी में मुश्किल से आपको दो से तीन मिनट लगना चाहिए, मतलब दो मिनट में आप चार नंबर सॉल्व कर रहे हो, यही तो आपका क्या स्कोर इंक्रीज कराता है। चाइनीज कोडिंग डिकोडिंग जो हम लोग अक्सर अपने मॉक टेस्ट में देखा करते हैं, तो चाइनीज कोडिंग डिकोडिंग में ना कोई भी डिफिकल्टी फेस नहीं करना पड़ता है और बनता ही बनता है ये क्वेश्चन। अगर आपका पांच नंबर में पूछ लिया गया तब तो बेस्ट है, और यही आज के शिफ्ट में भी देखने को मिल रहा था। पेयर इंफॉर्मेशन, इसमें एक लेटर के भी बेस्ड होता है, एक नंबर बेस्ड होता है, मतलब न्यूमरिक प्लस लेटर दोनों में आपका पेयर फॉर्मेशन पूछा जाता है और ज्यादा नहीं, ये एक से दो नंबर का पूछा गया। इसके बाद सीरीज पूछा गया, अल्फाबेटिक सीरीज, और अल्फाबेटिक सीरीज में ना पांच नंबर का क्वेश्चन पूछा जाता है। अल्फाबेटिक सीरीज अगर पांच नंबर है तो आप ये सोचो कि पांच का पांच बनना है। एक दो मीनिंगफुल वर्ड पूछा गया, आपने देखा होगा कि इस मीनिंगफुल वर्ड में ना अगर नहीं भी आ रहा है तो छोड़ दो। मैं बताऊं कि लगभग पंद्रह नंबर पजल से स्कोर करने के बाद मिसलेनियस का कम से कम अगर एक पजल नहीं भी बना तो it's okay. अगर पंद्रह नंबर ये स्कोर करते हो और अगर पंद्रह नंबर अदर मिसलेनियस से स्कोर कर देते हो आप, तो आपका ऑलमोस्ट थर्टी तो हो गया। बस यही तो आपको चाहिए था रीजनिंग में। इसीलिए आज जो रीजनिंग का टॉपिक देखा गया वो बहुत अच्छा और स्कोरिंग टॉपिक था। मैं बात करता हूं जब क्वांट पे, तो my dear friends आप देखे होंगे कि सिंप्लीफिकेशन का बहुत ज्यादा वेटेज है। सिंप्लीफिकेशन आपने देखा होगा कि बारह से लगभग पंद्रह नंबर का क्वेश्चन सिंप्लीफिकेशन पूछा ही जाता है। तो सिंप्लीफिकेशन में जितना क्वेश्चन है इसमें पूरा का पूरा आपका बन जाना चाहिए। और इसी में आप देखेंगे जब मिसिंग नंबर सीरीज ना तो देखो wrong number series, missing number series, ये जो टॉपिक होता है पाँच नंबर का, ये आपका बनना ही बनना है और बनता ही बनता है अगर आपने इस पे दे दिया टाइम तो। आते हैं टॉपिक जो हमारा है डी आई का। देखो डी आई क्या है, डी आई में ना दो तीन तरीके का डी आई देखने को मिला आज। जैसे आप टेबुलर डेटा इंटरप्रिटेशन भी देखा गया, टेबुलर जो डेटा इंटरप्रिटेशन है इसी में एक डी आई और पूछा देखने को मिला हमें, caslet di. देखो आज के टाइम में डी आई में अरिथमेटिक पोर्शन डाला जाता है और हालाँकि ये प्री है तो इसमें आपको इतना कॉम्प्लिकेशन नहीं देखने को मिलता है, बट स्टिल आप जब मेंस में जाओगे तो बिना अरिथमेटिक का कोई भी डीआई नहीं बनता है। अब, अब, अब अगर मैंने अरिथमेटिक का बात करा है तो नो डाउट अरिथमेटिक पोर्शन का बहुत ज़्यादा वेटेज रहता है और अरिथमेटिक पोर्शन लगभग ये समझो कि दस मार्क्स का आपका आज के शिफ्टों में देखने को मिला ही मिला है। क्वेश्चन किस पे रहता है? नॉर्मली आपने देखा होगा कि एसआई पे रहेगा, सीआई पे रहेगा, टाइम एंड वर्क पे रहता है, ठीक है। और अगर आप देखोगे इसी में एक दो क्वेश्चन बोट एंड स्ट्रीम पे रहेगा आपका, ठीक है, रेशियो बेस्ड क्वेश्चन रहेगा। बोट एंड स्ट्रीम का अगर एक भी क्वेश्चन मिल जाए ना तो बनाओ ही बनाओ। ट्रेन पे बेस, ट्रेन के बेसिस पे आपका क्वेश्चन रहेगा, पार्टनरशिप में आपका क्वेश्चन रहेगा, तो आपको का नहीं भी तो दस नंबर में कम से कम पाँच नंबर तो आप सॉल्व कर सकते हो, ठीक है। अब देखो अगर देखा जाए तो क्वांट पोर्शन भी आज का काफी स्कोरिंग रहा था और कैंडिडेट स्कोर करके आ रहे हैं, कैंडिडेट ने अच्छा अटेम्प्ट लिया है आज भी। मैं बात करूं इंग्लिश में, देखो इंग्लिश अगर आपने स्कोर किया तो आपका पल्ला ऐसे ही भारी पड़ जाता है और डेफिनेटली आप अगर तराजू पर तौलोगे ना तो रीजनिंग और क्वांट सब बनाता है, आधा पूरा पोर्शन आपका जो वेटेज है ना वो इंग्लिश ले लेता है। इंग्लिश में स्कोर मतलब आपका टोटल स्कोर इंक्रीज होना। इसीलिए रीडिंग कंप्रीहेंशन जो टॉपिक है इसको तो कभी नहीं छोड़ने वाला टॉपिक है। हालाँकि आज के टाइम में आपने रीडिंग कंप्रीहेंशन देख लिया होगा, प्री में भी थीम बेस्ड पूछा जाता है और दस नंबर का क्वेश्चन है तो नो डाउट आप यहाँ से एक दो नंबर छोड़ के भी आठ नंबर तो स्कोर कर सकते हो, कोई नहीं आपको रोकेगा, राइट। इसके बाद दूसरा टॉपिक जो स्कोरिंग होता है वो होता है क्लोज टेस्ट। आप देख रहे होंगे my dear friends कि क्लोज टेस्ट पाँच नंबर का डायरेक्टली पूछा जा रहा है और क्लोज टेस्ट में अगर आपने अटेम्प्ट किया ना तो बनेगा ही बनेगा। क्या और देखने को मिला आज के शिफ्ट में, मैं बोलूं कि देखो करेक्ट सेंटेंस का अगर पूछ लिया जाए तो करेक्ट सेंटेंस में ना इतना तो हमें पकड़ बन जाता है न्यूज़पेपर को पढ़ते पढ़ते कि अगर पाँच नंबर का पूछ लिया जाए तो कम से कम तीन से चार नंबर तो सॉल्व होगा ही होगा, इसमें कोई नहीं रोक सकता आपको। देखो वर्ड स्वैप हो गया या वर्ड यूजेस का क्वेश्चन हो जाता है, ये आज के प्री में हम लोगों को देखने को मिला। जो मैंने वर्ड स्वैप और यूजेस का बात करा है ना, ये टोटल दस नंबर का आपने देखा होगा आज के शिफ्ट में, और अगर दस में से नहीं ज्यादा तो पाँच भी तो सॉल्व हो सकता है। और अगर इस सब, इन सभी आप टॉपिक को अगर इंग्लिश में देखोगे तो ऑलमोस्ट ये समझो कि रीडिंग कंप्रीहेंशन से आठ नंबर हो गया, क्लोज टेस्ट से पूरा का पूरा पाँच नंबर आपका बन सकता है, और आठ पाँच और स्वैपिंग से करेक्ट से मिला करके ऑलमोस्ट आप ट्वेंटी टच कर सकते हो, तो कोई बुरा नहीं है। इंग्लिश में अगर आपने ट्वेंटी में ट्वेंटी स्कोर कर लिया ना, तो आप ऐसे समझो कि आपका प्री डेफिनेटली क्लियर है। अब अगर आप देखे होंगे आज के अटेम्प्ट के बारे में, तो कैंडिडेट ना मैं बोलूं कि 78 टू 83 नॉर्मल अटेम्प्ट करके आ ही रहे हैं आज के शिफ्ट में, क्योंकि शिफ्ट हमारा इजी टू मॉडरेट में ही रखा गया है पूरा, और काफी अच्छा अटेम्प्ट रहा है लगभग लगभग सारे ही कैंडिडेट का। देखो इंग्लिश में मोस्ट ऑफ द कैंडिडेट ना 20 टू 23 तक के अटेम्प्ट लेके आ रहे हैं। और बात रहा अगर क्वांट का, तो क्वांट में लगभग सब कोई 26, 27, 28, 29 तक अटेम्प्ट लिए हैं आज। बात करोगे अगर रीजनिंग में, तो रीजनिंग देखो ऑलमोस्ट जो है ना 30 सब कोई टच कर रहा है। तो अगर 30 ये ले लोगे आप, और अगर मैं बोलूं कि 25 ये आप ले लेते हो और इधर से 20 नंबर ले लिए, तो आपका ऐसे ही एग्जाम बहुत अच्छा हो जाएगा। ऑलमोस्ट आप ये समझो कि 75 पहुँच सकते हो, और 75 प्री में, वो भी SBI clerk, तो प्री क्लियर होना ही होना है। तो आज पूरे इस शिफ्ट में लगभग इस लेवल का क्वेश्चन देखने को मिला और यही पैटर्न आपका फॉलो किया गया था, राइट। और देखो मैंने ऑलरेडी आप लोगों के साथ एक्सपेक्टेड कटऑफ पे भी बात कर लिया है कि क्या जाए, क्या जाने वाला है इस बार 2023 में। और अगर आपने वो बाउंड्री लाइन अगर क्रॉस कर लिया है ना, तो my dear friends start preparing for your mains exam, because you know कि जो एग्जाम का ड्यूरेशन है ना प्री के बाद मेंस वाला, you have very less time to prepare, prepare for your mains examination, and 2024 is the very golden opportunity for you guys, because you know you have to spend a very short duration of the time to clear the 2024 opportunity. So start कर लो क्योंकि बहुत कम टाइम है। और हम लोग एक बार और डिटेल्ड बात भी कर लेंगे कि आखिर तीन दिनों के डे थ्री का हमारा परफॉर्मेंस था, And on the basis of all 1, 2 and 3, the only, uh, last shot is left. और इस लास्ट शॉट के बाद हम लोग ये भी एनालाइज कर लेंगे कि एक्चुअल में क्या कैंडिडेट अटेम्प्ट करके आ पा रहे हैं और क्या एक्चुअल में हमारा expected cutoff होना चाहिए। So will see, uh, later on on this topic, और तब तक प्लीज इसे शेयर करो, ठीक है। If you are getting benefit from, uh, from this platform then do like and do, uh, hit this subscribe button, right?